नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम good morning India. Good morning India में खबरों का रुख करेंगे, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं आज का सुविचार। जब आंखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, है मुश्किल क्या आसान क्या, जब ठान लिया तो ठान लिया। तो चलिए इसी पॉजिटिव नोट के साथ खबरों का भी रुख कर लेते हैं। कोरोना की तीसरी लहर की आशंकाओं और खतरों के बीच सरकार ने सीबीएसई की बारहवीं की परीक्षा रद्द करने का फैसला किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को इस मुद्दे पर राज्य और अन्य हितधारकों से व्यापक चर्चा के बाद फैसला लिया। ऐसे में अब ये सवाल उठ रहा है कि आखिर किस आधार पर छात्रों के परीक्षा परिणाम तय किए जाएंगे। यदि छात्र अपने रिजल्ट से संतुष्ट नहीं होता तो उसके लिए क्या विकल्प है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बैठक में सीबीएसई के अफसरों से कहा कि बारहवीं कक्षा के छात्रों के रिजल्ट को वेल डिफाइंड मानदंडों के अनुसार समयबद्ध तरीके से तैयार किया जाए। साथ ही सीबीएसई बोर्ड से ये सहूलियत देने के लिए भी कहा गया है कि यदि कोई छात्र अपने रिजल्ट से संतुष्ट नहीं होता तो उसे ऑफलाइन एग्जाम का दूसरा मौका दिया जाए, लेकिन ऐसा सिर्फ उन्हीं हालातों पर होगा जब कोरोना को लेकर स्थितियां सामान्य होगी। बैठक में शामिल केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि रिजल्ट तैयार करने के लिए इंटरनल परीक्षा को भी आधार पर बनाया जा सकता है। अभी तक छात्रों के लिए जो ग्यारहवीं और बारहवीं के जो इंटरनल एग्जाम हुए हैं उसके असेसमेंट के आधार पर नतीजे आएंगे। हर एग्जाम में उनके दाखिले के लिए पिछले साल की तरह सुविधा भी रहेगी और आगे चलकर जब परिस्थिति नॉर्मल होगी तो परीक्षा दे सकते हैं। कैरेबियाई देश डोमिनिका में पकड़े गए भारत के भगोड़े मेहुल चौकसी के मामले पर स्थानीय कोर्ट आज सुनवाई करेगी। सुनवाई भारतीय समय के मुताबिक शाम को साढ़े छह बजे से सात बजे के करीब होगी। अदालत फैसला करेगी कि चौकसी को वापस एंटीगुआ भेजा जाएगा या फिर भारत को कस्टडी मिलेगी। सुनवाई से पहले मंगलवार को डोमिनिका की अदालत में मेहुल चौकसी के वकील और सरकारी पक्ष हलफनामा दाखिल करेगा। उधर सूत्रों के मुताबिक मेहुल चौकसी के मामले को लेकर डोमिनिकन रिपब्लिक से के सरकारी वकील को जानकारी मुहैया कराने के लिए ईडी, सीबीआई समेत अधिकारियों की टीम डोमिनिका पहुंच गई है। 28 मई को डोमिनिका की अदालत ने चौकसी की याचिका का स्वीकार करते हुए सुनवाई पूरी होने तक उसे देश में ही रखने का आदेश दिया था। महत्वपूर्ण बात यह है कि बीती 23 मई को एंटीगुआ में मेहुल चौकसी के लापता होने की शिकायत दर्ज कराई गई थी, जिसके बाद उसकी तलाश का लुकआउट नोटिस जारी किया गया था। वहीं 26 मई को चौकसी को डोमिनिका में गिरफ्तार किया था।
उत्तर प्रदेश में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर बहुजन समाज पार्टी भी अब एक्टिव मोड में नजर आने लगी है। पार्टी ने लखनऊ समेत छह जिलों के जिलाध्यक्ष बदल दिए हैं। बताया जा रहा है कि लखनऊ मंडल की सेक्टर टीम में छह नए लोग शामिल किए गए हैं। बता दें कि जनवरी में मायावती ने ऐलान किया था कि उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के आगामी विधानसभा चुनावों के लिए बीएसपी किसी भी राजनीतिक दल के साथ कोई गठबंधन नहीं करेगी। पार्टी अपने दम पर ही सभी विधानसभा क्षेत्रों में चुनाव लड़ेगी। वहीं 2019 के लोकसभा चुनाव में सपा और बसपा ने हाथ मिलाया था। इस चुनाव के दौरान मायावती और अखिलेश एक मंच पर आकर मोदी लहर को रोकने की कोशिश भी कर रहे थे। इस गठबंधन का सबसे ज्यादा फायदा मायावती को हुआ। 2014 के चुनाव में एक भी सीट नहीं जीतने वाली बसपा ने 10 सीटों पर जीत दर्ज की थी। वहीं सपा 2014 की ही तरह 2019 में भी 5 सीट पर ही सिमट गई थी। सरकार ने आगाह किया है कि कोरोना वायरस संक्रमण का अभी तक भले ही बच्चों में गंभीर प्रभाव नहीं हुआ है, लेकिन वायरस के व्यवहार या महामारी विज्ञान की गतिशीलता में परिवर्तन होने पर उसमें इसका प्रभाव बढ़ सकता है। इसके साथ ही सरकार ने कहा है कि इस तरह की किसी भी स्थिति से निपटने के लिए तैयारी जारी है। नीति आयोग के सदस्य वी के पॉल ने बताया, हम आपको फिर से आश्वस्त करते हैं कि बाल चिकित्सा की जरूरतों का प्रबंध किया जाएगा और कोई कमी नहीं छोड़ी जाएगी। उन्होंने बताया कि समीक्षा कर अनुमान लगाएंगे कि स्थिति बहुत बिगड़ने पर क्या जरूरी होगी और क्या उसमें अमल में लाया जाएगा। पॉल ने संवाददाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा कि बच्चों में कोविड के बाद मल्टी सिस्टम इन्फ्लामेटरी सिंड्रोम देखा गया है। बच्चों में संक्रमण से होने वाली जटिलताओं पर गौर करने के लिए एक राष्ट्रीय समूह का गठन किया गया है। उन्होंने कहा कि बच्चों में सामान्य तौर पर संक्रमण का लक्षण नहीं होता या फिर बेहद कम लक्षण दिखाई देते हैं। तो Goodmorningindia में खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन एक बार फिर जाते जाते आपको एक पॉजिटिव नोट के साथ छोड़े जाते हैं। लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो इसी पॉजिटिविटी के साथ उम्मीद करती हूँ आज का आपका दिन इसी पॉजिटिविटी के साथ गुजरेगा। और लेकिन पॉजिटिविटी हमें मन से रखनी है, कोरोना से पॉजिटिव नहीं होना, इसीलिए अपना, अपनी फैमिली का और अपने फ्रेंड्स का बहुत ज्यादा ध्यान रखिए, क्योंकि सावधानी बरतना बहुत ज्यादा जरूरी है। और लगातार पूरे दिन News World India के साथ बने रहिए, क्योंकि खबरों का सिलसिला यहाँ पर नहीं थमता। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।